नमस्कार, Super Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही फ्लफ़ी इडली, क्योंकि ये इतना टेस्टी बनेगा कि आप इसमें ना चटनी की ज़रूरत महसूस करेंगे और ना ही सांभर की। ये ऐसे ही मज़ेदार होगी। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, मैंने एक कटोरी सूजी लिया है। ये बिल्कुल बारीक वाली सूजी है और ये आधा कटोरी बेसन और ये आधी कटोरी दही है। अब इसको हम मिक्स करेंगे। एक बाउल में हम डाल देंगे इसको, सूजी को पहले, और इसी में हम बेसन को डाल देंगे और मिला लेंगे अच्छे से। ये देखिए मिल गया है। इसी में हम दही डाल देंगे और इसको भी हम मिला लेंगे। ये देखिए मिल गया है। अब इसी में हम आधा चम्मच नमक डाल देंगे और आधा ही चम्मच लाल मिर्च पाउडर
और आधा चम्मच गरम मसाला।
अब इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे और फिर हम पानी डाल देंगे। पानी हमको धीरे धीरे डालना है। ये देखिए इस तरह से हमको गाढ़ा पेस्ट जैसा बनाना है। ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा और हम पानी डाल देंगे ताकि ये सूजी जब फूल जाएगी तो सूख जाएगा। ये देखिए इस तरह से अभी जब सेट करने के लिए रखेंगे तो ये सूख जाएगा। ये देखिए पंद्रह मिनट के लिए मैंने रख दिया था। ये बिल्कुल गाढ़ा हो गया है, सूख गया है। इसी में हम थोड़ा सा और पानी डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से इसी में हम ग्रेट किया हुआ अदरक डाल देंगे थोड़ा सा
और आधा चम्मच जीरा।
इसको अच्छे से मिला लेंगे और आधा चम्मच बेकिंग सोडा डाल देंगे और इसको एक ही डायरेक्शन में हमको चलाना है। बस थोड़ा सा चला के हम बनाते हैं इडली। ये देखिए इडली मेकर को हम ग्रीस कर लिए थे तेल से। अब इसी में हम डाल देंगे। इसको डाल के हम भाप में इसको हम पका लेंगे। ये देखिए मैंने डाल दिया था। अब इसको हम चेक कर लेते हैं। पंद्रह बीस मिनट हो गया है। ये देखिए चाकू के हेल्प से हम देख लेते हैं। ये देखिए कुछ लगा नहीं है, इसका मतलब है ये अच्छे से पक गया है। इसको हम निकाल लेते हैं। ये देखिए ठंडा हो गया है, इसको हम निकाल लेते हैं। ये बिल्कुल फूले फूले हमारे इडली बने हैं। ये देखिए कितना बढ़िया सा, इसको हम अच्छे से निकाल लेंगे। ये देखिए पूरा मैंने बना लिया है। अब चलिए इसमें तड़का लगाते हैं। कढ़ाई में हम सरसों का तेल डाल देंगे और तेल गरम हो गया, इसे हम बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। बस इसको हम कलर चेंज होने तक इस तरह तल लेंगे।
और इसी में एक चम्मच हम ग्रेट किया हुआ अदरक डाल देते हैं, इसे बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। ये देखिए कलर चेंज हो गया है। अब इसी में हम टमाटर दो मैंने बारीक काट लिया था, इसको हम दो मिनट के लिए इस तरह से चला के इसी में हम नमक डाल देंगे, जिससे टमाटर अच्छे से जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। दो मिनट के लिए इसको हम ढक देते हैं। अब हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए टमाटर सॉफ्ट हो गया है। ये अच्छे से हम चला लेंगे। और इसी में हम ये पाव भाजी मसाला है, एक चम्मच पाव भाजी मसाला डाल देंगे, इसे बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। और आधा चम्मच फिर से हम मिर्च डाल देंगे, क्योंकि बहुत चटपटा सा हम इडली बना रहे हैं, इसमें कोई भी हमको चटनी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस ऐसे ही आप इसे खा सकते हैं। बस मसाले भुन गए हैं, बस आधा कप हम पानी डाल देते हैं, इसे थोड़ा सा ग्रेवी ये पक जाएगा। बस इसको हम दो मिनट के लिए ढक देते हैं। दो मिनट हो गया है, बस हम तैयार हो गया है। बहुत बढ़िया से हमारा ग्रेवी पक गया है। बस इसी समय हम अब खट्टी मीठी चटनी डाल देंगे। ये मैंने इमली और गुड़ का बनाया था, इसको हम डाल के अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया हमारा तड़का तैयार हो रहा है। बस इसी समय हम अब सारी इडलियों को डाल देंगे। अब इसको ऊपर नीचे करके अच्छे से मिला लेंगे। और देखिएगा अगर इस तरह से आप इडली घर में बनाती हैं तो सारे बच्चे हम लूट लूट के खाएंगे इसको। ये देखिए इस तरह से इतना अच्छा लगेगा कि आपके लिए आप बचेगा ही नहीं, सारा प्लेट साफ हो जाएगा। ये देखिए है ना मज़ेदार। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको कैसा लगा। Thank you.